Hello everyone, welcome back to our kitchen Tadka Maar Ke with Nilu. आज की रेसिपी है Apple pudding. Apple pudding बनाने के लिए हमें चाहिए 2 एप्पल, मीडियम साइज़ के एप्पल हैं। इसके छिलके निकाल करके और रफली चॉप कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने एप्पल को कट करके पहले से ही रखा है। इसके बीज निकाल करके, छिलके निकाल के और रफली चॉप कर लिया है। अब हमें कढ़ाई को गर्म करना और उसमें डालना है कटे हुए एप्पल और इसमें हमें डालना है 1 कप दूध और इसमें डालेंगे 3 टेबलस्पून चीनी और सॉफ्ट होने तक इसे पका लेंगे और बीच बीच में इस तरह से मिक्स कर लेंगे जिससे ये बर्तन में चिपके नहीं। इसे कवर करके पकाना है। इसे 5 से 10 मिनट के लिए कुक करेंगे जितने में ये सॉफ्ट हो जाए। अब ये अच्छे से कुक हो गया है। इसे ठंडा होने के बाद इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब हमें इसी कढ़ाई में डालना है 2 कप milk, 2 कप दूध डालना है और इसे बॉईल करना है। यहाँ पे हमने कॉर्नफ्लोर लिया है 2 टेबल स्पून और 2 टेबल स्पून चीनी, दोनों को मिक्स करके और थोड़ा सा दूध डाल के इसका एक स्लरी बना लेंगे। इससे क्या होता है, चीनी पहले मिक्स करने से इसमें गुठली नहीं बनती है। ये देखिए बिल्कुल लम्स फ्री बैटर बन गया है। इसे एक बार नहीं डालना है, धीरे धीरे करके डालना है। फ्लेम को स्लो कर ले, इस तरह से डाल करके और इसे मिलाते जाएं। इससे क्या होता है, वो एक बार डालने से नीचे जम जाता है पेंदी में, इसीलिए इसे धीरे धीरे करके डालना है हमें। और जैसे इसमें ये स्लरी डालने के बाद इसे बराबर चलाते रहे और फ्लेम को लो ही रखना है। और अब इसमें डालना है ये ग्राइंड किए हुए एप्पल प्यूरी, जिसे मैंने बॉईल करके रखा था। इसे डाल के धीरे धीरे मिक्स करना है और फ्लेम को ऑफ कर लें। एक बार चीनी ज़रूर चेक कर ले, अगर चीनी कम होगी तो इसी टाइम चीनी ऐड कर लेंगे। कंसिस्टेंसी जो है वो इस तरह की होनी चाहिए, बहुत गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए, बहुत पतली भी नहीं होनी चाहिए। और अगर गाढ़ी हो जाए तो थोड़ी सी इसमें milk ऐड कर लें। और अगर दालचीनी का टेस्ट अच्छा लगता है तो इसमें दालचीनी ऐड कर लेंगे थोड़ा सा। दालचीनी के पाउडर हमें 1 पिंच लेना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे किसी बर्तन में शिफ्ट करते हैं। अब इसे बोल में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे 1 घंटे के लिए सेट होने देंगे। पहले इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे। अब ये ठंडा हो गया तो इसे फ्रिज में रखते हैं जमने के लिए 1 घंटे के लिए। फ्रीजर में नहीं, सिर्फ फ्रिज में रखना है।
1 घंटे के बाद ये पूरी तरह से सेट हो गया है, ठंडा भी हो गया है, तो इसे सर्विंग प्लेट में ट्रांसफ़र करते हैं और इसे हल्का सा टैप करेंगे और नाइफ़ की मदद से इसके एजेस को थोड़ा सा लूज कर लेंगे।
इसे टॉपिंग करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है कोको पाउडर। आप यहाँ पे चॉकलेट पाउडर भी ले सकते हैं, चॉकलेट सिरप भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून कोको पाउडर डाला और इसे इस तरह से।
और इस तरह से पूरे पुडिंग के ऊपर स्प्रिंकल कर लेंगे। एप्पल पुडिंग पूरी तरह से रेडी है सर्व करने के लिए। इसे ठंडी ठंडी ही सर्व करें। I hope कि ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक देना ना भूलें। फिर मिलती हूँ कुछ नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.